स्टोट फ़ले ही छोटा जानबर है मगर इसकी फूर्थी के आगे हरगोश जैसे फूर्थीले जानबर भी पीछे राजाते हैं जैसा कि एसी वीडियो में दिख रहा है ये स्टोट और रेबिट एक दूसरे को पकड़ने के लिए एक दूसरे का पीछा कर रहे हैं स्टोर्ट वैसे तो बहुत ही जादा चोटा जानबर है मगर ये इतना भ्यानक होता है कि किसी भी जानबर पर कभी भी अटैक कर सकता है अब जैसा कि एसी वीडियो में दिख रहा है ये दोनों स्टोर्ट मिलकर उस रैबिट पर अटैक करने के लिए बिलकुल तयार बैटे है मगर जैसे ही वो रैबिट उन स्टोर्ट को देखता है वो उदर से तुरंद भाग जाते है स्टोर्ट चाहे दितना मर्जी भ्यानक जानबर हो मगर रैबिट के फूर्ती के आगे यह स्टोर्ट जैसा जानबर भी कुछ नहीं कर पाता करगोस अकसर अपने दुस्मनों से बचने के लिए कभी भी सीधा नहीं दोड़ता है बल्कि हमेशा ठेडा मेडा होकर दोड़कर अपने आपको दूसरे जानबरों से बचाता है जैसा कि ये रैबिट कर रहा है स्टोट की सरीर के आकार के कारण ये चोटी से चोटे बिलो या सुरोंगों में जाकर अपने सिकारी का पीजा करता है और उन पर आसानी से हमला कर सकता है जैसा कि इसी वीडियो में दिख रहा है ये श्टोट बारबर उस रैबिट का पीछा कर रहा है मगर रैबिट की स्पीड लगबख 60 किलो मीटर प्रती घंटा होती इसी कारण कोई छोटा मोटा जानवर इस रैबिट को फकरने में कामयाब नहीं होता है